तो आज हम बनाएँगे झटपट से बनने वाली मिनी potato pizza, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाता है। अगर आपसे बच्चे जिद कर रहे हैं कुछ नाश्ता बनाने के लिए तो ये आप ज़रूर बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाएगा और खाने में यम्मी लगता है। hello everyone, मैं ankita singh आज आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। तो चलिए mini potato pizza बना लेते हैं। तो मैंने उसके लिए लिया है एक बड़ा साइज़ का आलू, आप बड़े साइज़ का ही लीजिएगा और आप चाहो तो मीडियम साइज़ का भी ले सकते हो। तो आप इसको छील लीजिए और एक बाउल लीजिए, उसमें डाल लीजिए एक गिलास के करीब पानी। पानी के डालने के बाद आप अच्छे से आलू धुल लीजिए और आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप तीन चार आलू और ले सकते हैं, वरना आप एक आलू में दो लोग के लिए सफिशिएंट mini pizza बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने धुल लिया है। तो अब आप इसको लंबे पीस में कट करेंगे। देखिए इस तरह से इसके जो स्लाइस है वो लंबे करेंगे तभी आपके mini pizza बनकर आएँगे। देखिए इस तरह से सारे स्लाइस कट कर लेंगे। आप चाहो तो इसको पानी में रख दो या फिर ऐसे ही रख लो अगर आप सब्जियाँ जल्दी कट कर लेते हो तो। अब छोटा सा शिमला मिर्च लेंगे और सर्कल में काटेंगे। देखिए इस तरह से सर्कल में काटने के बाद उसमें जो भी बीज है और या भी कोई एक्स्ट्रा चीज़ है तो उसको निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से, ताकि हम टॉपिंग करते वक्त अच्छे से फील कर पाएँ। तो ये देखिए हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे छोटे साइज़ का प्याज और टमाटर लिया है और इसको बारीक से कट कर लिया है। आप इसको बारीक से ही कट कीजिएगा ताकि जब हम फिलिंग करेंगे तो अच्छे से आए। तो ये देखिए मैंने एक छोटा सा कटोरी लिया है, फिर मैंने एक चम्मच pizza सॉस और एक चम्मच मायोनीज डाल लिया है। आप चाहो तो यहाँ पे शेजवान चटनी भी ले सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया। फिर मैंने एक तवा लिया और उसको हीट करके आप सिर्फ यहाँ पे ऑयल को ग्रीस करेंगे, यानी सिर्फ लगाएँगे। फिर जो हमने आलू के स्लाइस कट किए थे ना, उसको रख देंगे और कवर कर देंगे तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर। फिर आप इसको पलट कर लीजिए, यानी फ्लिप कर लीजिए। फ्लिप करने के बाद आप यहाँ पे जो सॉसेस मिलाए थे ना, मायोनीज और सॉस, उसको मिक्स करके लगा देंगे। लगाने के बाद यहाँ पर एक स्पेशल चटनी लगाएंगे। आपको इसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी, आप ज़रूर देखिएगा और इसको ज़रूर अप्लाई करिएगा ताकि आपके mini pizza में टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। तो फिर जो हमने सर्कल में शिमला मिर्च कट किए थे ना, उसको इस तरह से रख देंगे। फिर बारीक कटे हुए प्याज और टमाटर की फिलिंग कर देंगे। आप फिलिंग अच्छे से कीजिएगा करने के बाद कुछ इस तरह से लुकिंग आएंगे। फिर आप यहाँ पे डाल दीजिए चीज़ स्लाइस। चीज़ स्लाइस बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको पसंद है या नहीं। फिर तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसको ढक देंगे। ढकने के बाद कवर हटा लीजिए। तो चीज़ मेल्ट हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे ओलिव्स के स्लाइस रख देंगे ताकि डेकोरेशन में अच्छा दिखे। फिर आप कवर कर दीजिए चार मिनट के लिए मीडियम या लो फ्लेम पर। आपका फ्लेम का तेज़ कैसा है आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर ये देखिए mini pizza बनकर तैयार है, जो कि आलू से बना है और बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है। तो ये देखिए फिलिंग भी अच्छे से हुई है और आलू भी अच्छे से कुक हो गया है। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये इंस्टेंट बन जाता है और आप बच्चों को बना के खिला भी सकते हैं। और ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको कमेंट करके। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.